सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करेंगे वॉलेट्स के बारे में। और आज के जमाने में अगर आप सोच रहे हो कि यार डिजिटल का जमाना है और ये बंदा wallet की बात कर रहा है, तो भैया wallet कभी भी आउट ऑफ फैशन नहीं होने वाला है। wallet आपकी डेली एसेंशियल चीजों में बहुत काम आता है, क्योंकि आप उसमें अपनी छोटी छोटी एसेंशियल चीजें कैरी करते हो, जैसे कि पैसे तो सबसे इंपॉर्टेंट है, एंड उसी के साथ आपके कार्ड्स, आपके I cards भी जो है, आपके कोई भी किसी तरीके के इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, आप wallet में कैरी कर सकते हो। और एक अच्छे wallet की क्या पहचान होती है वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। अगर आप पॉकेट फ्रेंडली wallet जो है ढूंढ रहे हो या कभी किसी को गिफ्ट भी करना चाहते हो तो वो भी आपको सोल्यूशन मिलेगा TalkCharge की इस वीडियो में। तो मेरा नाम है Ujjwal Suri and you are watching TalkCharge recommendation. तो दोस्तों, wallet लेने के लिए ना कुछ चीजों का ध्यान रखना होता है। सबसे पहले तो कि लेदर क्वालिटी अच्छी है कि नहीं है, क्या उसमें वारंटी मिल रही है कि नहीं मिल रही है, ये सब एक्सेप्शनल चीजें हैं। बट हाँ, ऑब्वियसली वारंटी का ना एक ऐसा स्टैंडर्ड है कि हर कोई नहीं देता है। लेकिन यहाँ पे जिस बजट में आप ले रहे हो wallet, जिस भी ब्रांड का, वो जितने भी कंपार्टमेंट दे रहा है क्या वो इनफ है आपकी यूसेज के हिसाब से, तो वो देखना एक बहुत जरूरी काम है। एंड इसी के साथ आपको ये देखना है कि क्या उसमें R F I D technology है कि नहीं, क्योंकि R F I D technology आज से पहले नहीं होती थी। तो इसी तरीके से मैं आपको बताने वाला हूं पांच ऐसे best wallet जो कि लेदर क्वालिटी में आते हैं और सिर्फ लड़कों के लिए है। तो मेक श्योर कि आप ये वीडियो पूरी देखना, क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलने वाला है वॉलेट्स के बारे में। तो चलो फिर शुरू करते हैं। हमारा जो सबसे पहला ब्रांड है वो है urban forest, जिसकी तरफ से wallet आता है ऑलिवर ब्लू कलर में, एंड ये बहुत ही एक क्लासी wallet है। और ये आता है R F I D blocking leather wallet for men, यानी कि आर एफ I D वाली टेक्नोलॉजी जो है इसमें दी गई है और काफी स्टाइलिश लुक में आता है दोस्तों। एंड यहां पर आपको इसमें मिल जाते हैं कलर कम से कम पच्चीस कलर। जस्ट इमेजिन पच्चीस कलर की वैरायटी जो है आपको यहां पर मिल रही है। तो आप अपने हिसाब से किसी भी कलर को सिलेक्ट करके अपने लिए ऑर्डर कर सकते हैं। एंड इसकी पैकिंग काफी ज्यादा अच्छी है। और इसी के साथ यहां पर मैं बता दूं कि इसमें कितने कंपार्टमेंट है अंदर की तरफ जो आपको मिलते हैं। तो इसमें आपको मिल जाते हैं तीन सेपरेट ओपनिंग्स, एक जिप वाला कंपार्टमेंट मिलता है, छह कार्ड के स्लॉट मिलते हैं, तीन ट्रांसपेरेंट सेक्शंस मिलते हैं for I D card and दो करेंसी कंपार्टमेंट मिलते हैं, एक कॉइन पॉकेट मिलता है और एक सीक्रेट कंपार्टमेंट मिलता है। और ये वाला wallet आप ले सकते हो Amazon से एंड इसका प्राइस है दोस्तों सिर्फ और सिर्फ फोर सेवेंटी नाइन रुपीज। तो ये पांच सौ रुपए से कम में जो है आपको मिल जाता है एंड इससे सस्ता आपको यहाँ पे कहीं और नहीं मिलेगा, सिर्फ Amazon पे मिलेगा। तो सेकंड वाला जो हमारा ब्रांड है दोस्तों वो है Hornbull एंड ये भी आता है R F I D blocking leather for men wallet, यानी आर एफ I D वाली टेक्नोलॉजी के साथ आता है जिसमें आपके कार्ड्स जो है वो सिक्योर रहेंगे, चाहे वो डेबिट हो या क्रेडिट हो। तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है यहाँ पे भी अपने कार्ड्स की। एंड इसी के साथ इसके फीचर्स मैं आपको बता देता हूँ कि कितने कंपार्टमेंट है एंड इसका प्राइस भी अभी बताता हूँ। तो इसमें आपको मिलते हैं दो करेंसी कंपार्टमेंट, छह इनबिल्ट कार्ड स्लॉट, एक transparent slot for your photo I D card and एक कॉइन पॉकेट और दो सीक्रेट कंपार्टमेंट। तो यहां पर इसकी कैपेसिटी भी काफी अच्छी दी गई है। एंड इसमें मिल जाते हैं दोस्तों आपको बीस के करीब कलर्स। तो यानी कि अगर आपको कपड़े के हिसाब से भी अपने wallet की रेंज बनानी है तो आप वो भी बना सकते हो। एंड ये इतना बजट फ्रेंडली है कि आप ये दो तीन चार जो है ले सकते हो आराम से, क्योंकि इसका भी प्राइस है फोर सेवेंटी नाइन रुपीज और ये भी अवेलेबल है Amazon पे। तो आपको ये काफी ज्यादा सस्ता मिलने वाला है, क्योंकि आप ये वाले जितने भी है कहीं और चेक कर लेना, आपको पांच सौ के करीब मिलेंगे या पांच सौ से ऊपर के प्राइस में ही मिलेंगे।
तो अब बढ़ते हैं हमारे थर्ड ब्रांड की तरफ, जो कि है वाइल्ड हॉर्न। और मैंने वाइल्ड हॉर्न खुद दो साल तक यूज किया है एंड जेन्युइनली मुझे बड़ा अच्छा लगा था यार। मुझे किसी ने गिफ्ट दिया था एंड मेरे को इतना अच्छा लगा, मैंने चेंज नहीं किया था। बट अभी भी मुझे wallet किसी ने गिफ्ट किया तो मैंने चेंज किया था वाइल्ड हॉर्न से अर्बन फॉरेस्ट पे। सो बॉयज में क्या है ना कि अगर गिफ्टिंग वगैरह करनी है ना तो आपके पास ये वाले वॉलेट्स की एक अच्छी रेंज है जो आप गिफ्ट कर सकते हो। और ये wallet आता है R F I D technology के साथ, तो इसमें भी आपके कार्ड जो है प्रोटेक्ट रहने वाले हैं, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे मैं आपको इसके कंपार्टमेंट्स बता देता हूं। तो इसमें आपको मिलता है एक कॉइन कंपार्टमेंट, एक मिलता है जिप वाला कंपार्टमेंट एंड तीन मिलते हैं कार्ड्स के कंपार्टमेंट एंड उसी के साथ आपको एक सीक्रेट कंपार्टमेंट मिलता है और दो जो है मेजर कंपार्टमेंट आपको मिलते हैं पैसे रखने के लिए। एंड बाहर की तरफ आपको मिलता है इसमें एक आपका I card के लिए कंपार्टमेंट, जो कि बहुत ही इजी टू यूज बनाया गया है। इमीडिएटली अगर आपको I card निकालना है तो आप बाहर से ऐसे wallet के निकाल के दिखा सकते हैं। एंड वाइल्ड हॉर्न के वॉलेट्स जो है सबसे ज्यादा देखने को मिलते हैं स्टूडेंट्स के पास। एक तो काफी प्रीमियम लुक वाला है, कंफर्टेबल है एंड बहुत ही स्लीक डिजाइन में आता है, तो इसलिए स्टूडेंट्स इसे बहुत कैरी करते हैं। एंड इसमें कलर्स आपको मिल जाते हैं, कुछ बाईस तेईस कलर जो है आपको अवेलेबल मिल जाएंगे Amazon की वेबसाइट पे एंड इसका प्राइस है फोर सेवेंटी नाइन रुपीज। तो अभी तक जितने भी मैंने बताया आपको ये तीनों wallet मिलेंगे आपको फोर सेवेंटी नाइन रुपीज के, इससे सस्ते नहीं मिलने वाले, मैं फिर से कह रहा हूं। अब यहां पर हम बढ़ते हैं हमारे फोर्थ प्रोडक्ट की तरफ। तो अब जो फोर्थ ब्रांड है दोस्तों उसका नाम है अल फसीनो एंड ये भी आता है R F I D technology के साथ wallet और ये भी लेदर की क्वालिटी में आता है एंड इसके फीचर्स जो है मैं आपको बता देता हूं और ये भी अवेलेबल है Amazon पे। तो इसमें आपको मिल जाते हैं दो करेंसी कंपार्टमेंट, चार कार्ड के कंपार्टमेंट मिल जाते हैं, एक कॉइन का कंपार्टमेंट मिल जाता है, एक I D card का विंडो मिल जाता है, दो हिडन स्लॉट्स जो है आपको मिल जाते हैं। एंड इसका जो प्राइस है दोस्तों वो है फोर सेवेंटी फोर रुपीज। ये सिर्फ बाकी वाले wallet से अभी तक के पांच रुपए सस्ता है, लेकिन स्टिल पांच सौ रुपए से कम है। ये भी आप गिफ्टिंग का ऑप्शन सोच के दे सकते हो किसी को, क्योंकि इसका स्टाइल स्टेटमेंट जो है बहुत ज्यादा अच्छा लगता है। एंड यहां पर अब हम बढ़ते हैं हमारे फिफ्थ और लास्ट ब्रांड की तरफ, जो कि है napa hide वाइल्ड हॉर्न। ये वाइल्ड हॉर्न की तरफ से एक नया wallet जो है कैटेगरी में इंट्रोड्यूस किया गया है जिसका नाम है नापा हाइड एंड ये भी आता है लेदर क्वालिटी में और इसमें आपको R F I D technology नहीं मिलती है एंड इसका प्राइस भी कम है, Amazon पे ये अवेलेबल है। लेकिन इसके कंपार्टमेंट सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। दो आपको मिल जाते हैं करेंसी कंपार्टमेंट, एक मिल जाता है कॉइन कंपार्टमेंट, दो मिल जाते हैं आपको इंटरनल कंपार्टमेंट, एक मिल जाता है फोटो I card compartment और दो मिल जाते हैं आपको इसमें डेबिट एंड क्रेडिट कार्ड के कंपार्टमेंट। सो फार ये वाला बहुत ज्यादा अच्छा तो है, लेकिन इसमें आर एफ I D का फीचर नहीं है, इस वजह से ये फिफ्थ नंबर पे रैंक करता है एंड उसकी वजह से इसका प्राइस भी जो है काफी कम है यहाँ पे। तो इसमें आपको कलर के ऑप्शन जो है मिल जाते हैं कम से कम अठारह से बीस के करीब। इसे भी आप यूज कर सकते हैं, प्रेफर कर सकते हैं। अगर आपको बहुत ही स्लिम एंड नॉर्मल बेसिक वाले कलर टेक्सचर में चाहिए तो आपके पास नापा हाइड वाइल्ड हॉर्न का wallet है एंड इसका प्राइस जो है वो है सिर्फ और सिर्फ थ्री नाइन नाइन दोस्तों। तो यानी कि ये वाला wallet चार सौ रुपए से भी कम में पड़ रहा है, तो आप ये wallet भी प्रेफर कर सकते हो। एंड इसी के साथ प्रोडक्ट की लिस्ट जो है खत्म होती है दोस्तों। अब आपको ये wallet कैसे लगे मुझे बताना एंड इसी के साथ आप कौन सा यूज कर रहे हो कमेंट करके आप बता सकते हो एंड आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर देखनी है ये भी आप बता सकते हो, ठीक है।
एंड इसी के साथ अगर आपको अच्छी लगी है तो अभी के अभी लाइक कर दो, चैनल को कर दो सब्सक्राइब इसी तरीके की और वीडियोस देखने के लिए। लिंक आपको सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे सारे प्रोडक्ट के। एंड इसी के साथ आज की वीडियो को अब मैं करता हूं खत्म। अब मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। तो मैं जाता हूं दूसरी वीडियो की तैयारी करता हूं, आप लोग अपने लिए wallet ले लो तब तक, ठीक है। तो फिर मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। नमस्कार।